हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे भूमि सूक्त के बारे में कि भूमि सूक्त का सार कैसे लिखा जाता है, इसका सारांश कैसे लिखा जाता है, इसका वर्णन कैसे किया जाता है। देखो यहाँ आप देख रहे हैं ऊपर वहाँ भूमि सूक्त लिखा हुआ, सार इधर लिखा हुआ, तो इसका सम, बस समझाने का ये मतलब है कि आपको और हमें आसानी से समझ आ जाए कि भूमि सूक्त क्या है। देखो सारांश लिखने से पहले आपको थोड़ी भूमिका बनानी पड़ती है कि इसमें क्या क्या बताया गया है, वही चीज मैंने बताया गया। और सार में क्या लिखना पड़ता है कि जो आपको जितने मंत्र हैं उसमें क्या क्या चीजें वर्णन किया गया, किसका वर्णन किया गया, इसमें क्या बताया गया है, कितने मंत्र हैं, कितने ऋषि कौन है, छंद कौन है और इसमें कौन सा छंद है, तो ये सारी चीजें इसमें लिखनी पड़ती है। देखो भूमिका इसलिए मैंने लिखा है जिससे आपको समझ आ जाए कि अगर आप एक भी पेज पढ़े तो आपको समझ आ जाए कि हाँ इसमें क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। देखिए भूमि सूक्त में देखो अधिकतर क्या बताया गया उसको देखते हैं कि भूमि सूक्त है क्या। देखो अथर्ववेद के भूमि सूक्त भूमि सूक्त में मानव साहित्य के प्रथम बार पृथ्वी को माता बताकर अपने आप को उसका पुत्र बताया गया है कि पृथ्वी को माता बताकर अपने आप को पुत्र बताया गया है। आप ध्यान रखिएगा, हमेशा कंपटीशन में पूछ भी लेता है। मातृभूमि का धारण धारण का यह प्रश्न उद्गार है उद्गार है। यह विविध औषधि वनस्पति में सब प्राणियों में भरण पोषण उसी प्रकार होता है। देखो सबसे सबको पता है कि भरण पोषण क्या करता है, वो भूमि ही करता है। जिस प्रकार कोई माता दूध से अपने शिशुओं का पालन करती है, उसी प्रकार पृथ्वी हम हम सबका पालन करती है। भूमि अटल है, दृढ़ है और और शिशुओं के लिए सब कुछ सहन करती है। जैसे सारी चीजें यहाँ पे लोग तोड़ फोड़ करते रहते हैं, ज्वालामुखी टूटते रहते हैं, भूकंप आता रहता है, तो उसका जिस तरह पालन हमारी करती है उसी तरह वो धरती भी हमें बचाना चाहती है। भूमि अटल है, दृढ़ है, उसे शिशुओं की तरह सब कुछ सहन करती है। सूर्य, चंद्रमा, पर्जन्य, भू प्रभृति महति महति दिव्य शक्तियां निरंतर पृथ्वी की रक्षा करती रहती हैं। पृथ्वी रत्नगर्भा है, हमेशा क्वेश्चन भी पूछ लेता है कि रत्नगर्भा किसे कहा गया, तो पृथ्वी को रत्नगर्भा कहा गया। प्राणी मात्र के लिए ऊर्जा का महान स्रोत है। यह ऊर्जा और दृढ़ता मनुष्य को सतत दृढ़ एवं और स्वतंत्र रहने में प्रेरणा देती रहती है। भूमि से उत्पन्न उत्पन्न उत्पत्ति के विषय में बताया गया है कि उत्पत्ति से पूर्व यह समुद्र में संलीन के रूप में थी, मतलब यह समुद्र में थी फिर बाद में निकली है। संभवतः यहाँ सब दृष्टि जल के प्रति संकेत है, जिस पर हिरण्यगर्भ अंडा तैर रहा है और बाद में फूटने पर उसके एक भाग से पृथ्वी और दूसरे भाग से आकाश बनाते। हिरण्यगर्भ आपने पढ़ा होगा तो उससे आपको पता चल जाएगा कि किस तरह टूटा था, एक से आकाश बनाते एक से पृथ्वी। तो भूमि जो क्या है कि भूमि सब के लिए समान है, सबको ममता का व्यवहार रखती है, कोई शत्रु इस पर आधिपत्य न कर सके, इसलिए मातृभूमि का उसका उपासक प्रण करता है कि मैं क्रोध करने वाले अन्य शत्रुओं के नीचे गिरा मारूं। यह पृथ्वी हमारी, यह पृथ्वी हमारी आ, हमारी है, यही सत्य है। अतः आलस रहित होकर मानव मात्र को इसकी रक्षा का प्राण लेना चाहिए। वह अपने आप को चार ओर विनय विजय करने वाले सर्व विजय और प्रत्येक दिशा या मनोरथ का वश में करने वाली उद्घोषित करता है। तो देखो ये छोटी छोटी चीज थी कि वो क्या करता है क्या नहीं। अब देखो भूमि सूक्त का सार जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। भूमि सूक्त में क्या क्या चीज है देखो, तो आज देखते हैं जितने भी मंत्र लगे हुए उनके सबके सार मैंने एक साथ लिख लिए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर इसे देख रहे हैं पढ़ रहे हैं तो आसानी से आपको समझ आता है। देखो तो सार चालू करते हैं। देखो राष्ट्रभक्ति के ओतप्रोत वीरता के भाव वाले तथा मातृभूमि को यशोगान से परिपूर्ण इस भूमि सूक्त में कुल तिरसठ मंत्र हैं। यहाँ उनके प्रथम चौदह मंत्र दीर्घ मात्र उद्धृत किए गए। देखो कुल तिरसठ मंत्र हैं और यहाँ पे कुल चौदह ही मंत्र आपको पढ़ने के लिए दिए गए हैं। देखो सत्य के प्रति निष्ठान, देश में सर्वमुखी विकास, नियमानुकूल आचरण, नियमानुकूल आचरण, नियमानुकूल आचरण, दक्षता और अनुशासन प्रियता, कर्तव्य का पालन करने वाले भारत देश क्या कोई भी राष्ट्र समृद्धि की ओर जाएगा? राष्ट्र की समृद्धि के लिए मानव मात्र, राष्ट्र की समृद्धि के लिए मानव मात्र जो है देश सारी चीजें जो होती है ना राष्ट्र के संबंध में के लिए मानव मात्र के इन विशेषताएं से युक्त होना चाहिए कि, कि मनुष्य के पास ये विशेषताएं होनी चाहिए और सारी चीजें। राष्ट्र की समृद्धि होगा तो पृथ्वी का वैभव बढ़ेगा, पृथ्वी पर पुष्पित होगा मनुष्यों के मध्य जिसका बाधा ऊंचे ऊंचे विशाल तथा समतल सब प्रकार के बहुत से स्थान है और जो विविध शक्ति वाली औषधियों का कारण करती है वह पृथ्वी हमारे लिए पृथ्वी हमारे लिए सिद्ध हो। जिस प्रकार समुद्र और नदी नद तथा विविध प्रकार के से प्राप्त जल है, जिस प्रकार अन्न खेती उत्पन्न होती है, जिस प्रकार यहाँ प्राण लेने वाली चलता फिरता संसार जी रहा है, वह भूमि हमें पूर्व पूर्व पेय में स्थापित पूर्व पेय में स्थापित करें, अर्थात हमें प्रथम उपभोक्ता बनाए। जिस पृथ्वी की चार प्रमुख दिशाएं हैं, जिस पर अन्न अनेक खेतियां उत्पन्न होती हैं, जो बहुत प्रकार से प्राण देते हुए चलते फिरते संसार को धारण करती है। भूमि हमें गौों में और अन्न स्थापित करके अर्थात उसमें हमें समृद्ध बनाता है कि हमारे पास अन्न है, खाने पीने का साधन है और समृद्ध बनाता है। जिस प्रकार श्रेष्ठ पूर्व जो ने विविध विशेष कार्य जिस पर देवों को असुरों को पराजित किया, गौओं घोड़ों आदि पक्षियों का आधार पृथ्वी हमारे लिए सौभाग्य तेज स्थापित करे। संसार में भरण पोषण करने वाली धन को धारण करने वाली सबका आधार स्वर्ण से युक्त वक्षस्थल वाली तथा संसार के बसाने वाली वैश्वानर अग्नि को धारण करने वाली यह विश्वमयी अग्नि है जो समस्त धरती जो समस्त धरती से संबंध, जिसका समस्त धरती से संबंध सभी प्राणियों को जठराग्नि के रूप में स्थित है। अहम वैसा, वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनाम देहमाश्रित जठराग्नि तथा इंद्र रूप में विशद के युक्त भूमि हमें धन से स्थापित करे, देवता निद्रा रहित होकर प्रमाद करे। बिना जिस विस्तृत भूमि के रक्षा रक्षा करते हैं वह हमारे लिए प्रिय मधु, मधुरस का दोहन करे। वे हमें तेज तेज से संचित करें कि सारी चीज़ें हमें दे। जो पहले समुद्र में जल रूपी जिसका मनीषियों ने सर्वजात सर्वनात्मक, सर्जनात्मक प्रज्ञाओं का अनुचरण किया, जिस पृथ्वी का सत्य में आच्छादित अगर हृदय उत्कृष्ट आकाश में है, वह भूमि हमारे उत्तम राष्ट्र में तेज और बल से को स्थापित करे। जिस प्रकार भ्रमणशील एक स्थान, एक समान जल रात दिन बिना प्रमाद के प्रवाहित होते हैं, वे अनेक धाराओं वाली भूमि, अनेक धाराओं वाली भूमि जो होती है ना, वो सिंचन के योग्य है, दोहन के योग्य है, इस पे कार्य करने योग्य है। पृथ्वी तुम हिम हिम से युक्त ऊँचे चोटियों वाले पर्वत, ऊँचे चोटियों वाले <clears throat> पर्वत और तुम्हारा वन सब कुछ सुख, सुखकर हो। जीवन रहते अनाथ में जो जितने भी लाल पीले रंग वाले इस इंद्र द्वारा रक्षित विस्तृत नियम भूमि का पालन करूँ। स्वतंत्र शासन की भावना का अभिप्राय यही है कि मैं स्वयं किसी मानव मा, समान मानव के द्वारा अपमानित हुए बिना और उसके वशीभूत हुए बिना शुद्ध स्वतंत्र विचारों वाला होकर जीवन यापन करूँ। कुछ विद्वानों के अनुसार बभ्रू का अर्थ सब उसका भरण पोषण करने वाली क्षीणा का अर्थ किसानों द्वारा जोती गई रोहिणी का नाना अन्य वनस्पतियों से उत्पन्न। यह विश्वा विश्वरूपा का समस्त प्राणियों में संपन्न है। हे पृथ्वी हे पृथ्वी जो तुम्हारे मध्य है तथा जो तुम्हारी नाभि है, जो ऊर्जाएँ तुम्हारे शरीर से उत्पन्न होती है, हमें उसमें स्थापित करें। हमें सब ओर से पवित्र करो। भूमि मेरी माता है, हमें उसमें स्थापित करो। हमें सब ओर से पवित्र करो। भूमि माता है जो पृथ्वी का पुत्र है और पिता भी है, वह भी हमें पूर्ण करे। जिस भूमि पर वेदी को घेरते हैं, जिस पर सब कार्य करते हैं वाले यज्ञ का विस्तार करते हैं, जिस पृथ्वी के आहुतियों से पहले ऊँचे चमकीले यज्ञ स्वस्थ निर्मित किए जाते हैं, वह वृद्धि यश को प्राप्त हुई हो। भूमि हमारी वृद्धि करे। हे पृथ्वी, जो हमने द्वेष करे, जो युद्ध करे, जो मन में आयुध से हमें उपक्षीण करे, है पृथ्वी व्यवस्था करने वाली भूमि उसे हमारे लिए नष्ट कर दे। इसमें बस यही बत... हाँ तो आप ये देख सकते हैं कि इसमें देखो यही बताया गया है कि भूमि में क्या क्या उत्पन्न हुआ, कैसे उत्पन्न हुआ, कैसे भूमि बनी और इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं कि हम इसका पालन कैसे करें, हमें क्या नियम है, जो पृथ्वी के नियम है उसे सुचारू रूप से चलना चाहिए, उसे किसी तरह की हानि नहीं पहुंचानी चाहिए और हमें किस तरह पालन करना चाहिए और हमें इसकी किस तरह रक्षा करनी चाहिए। तो thank you thank you so much.